दुनिया में छिड़े दो बड़े युद्धों में दोनों में किसी न किसी देश को अमेरिका समर्थन दे रहा है। दुनिया में दोनों में दोनों में दोनों में किसी दे रहा है। आला कि अब अमेरिका अपने विगड़े बजट और सुरक्षा विवस्ता की खामियों को दुरुस्त करने की दिशा में काम करने की तैयारी है। दरसल एक बात जो सामने निकल कर आई है कि अमेरिका का 886 बिलियन डॉलर का रक्षा बजट भी युक्रेन और मिलिप्रिस के संकट को संभाल पाने में विफल रहा है। इन निक्षत्रों में युद्ध और तनाव रुकने की जग़ बढ़ते ही जा रहे हैं। इसके अलाबा ये भी सामने आया है कि अमेरिका सिर्फ रूसी ही नहीं बलकि इरानी मिसाइलों से भी अपना बचाओ करने में कमजोर हो गया है। अब इसको लेकर पेंटेगन के वरिष्ट अधिकारियों के बीच मीटिंग और चर्चाओं का दौट शुरू है। सिनेट की सशस्त्र सेवा उपसमीती के अद्दक्ष अंगस किंग ने रक्षा विभाग के अधिकारों को ये बताने के लिए मजबूर किया कि वो अमेरिका की हाकीकत बताएं कि क्या अमेरिका विरोधियों का मुकाबला करने में सक्षम है या असहाय है। उन्होंने अंतरिक्ष और मिसाइल रक्षा के उपर रक्षा सचिव जौन हिल से पूछा कि हमारे पास हाइपरसोनिक मिसाइलों से बचाओ के लिए या उसका जवाब देने के उपाए है या नहीं। इसके जवाब महल ने कहा कि हमारे पास बचाओ के लिए कुछ सिस्टम है लेकिन हमें और अधिक के जरुरत है इस पर किंग ने कहा कि यानि हमारी हाइपरसोनिक सुरक्षा परयाप्त नहीं है और हमें और अधिक सुरक्षा की जरुरत है किंग ने 14 अप्रिल को इसराइल पर हुए इरानी हमले का जिक्र किया जिसमें इसराइल पर इरान ने 300 मिसाइले ड्रोन और यूवी से हमले किये थे इस पर किंग ने कहा कियो अगर ऐसा हमला हो जाये तो क्या हम दुश्मन की 99 प्रत्चत मिसाइलों को मार गिरा सकते हैं इस पर किसी भी अधिकारी ने जवाब नहीं विया जवाब ना मिलने पर इस इस्तेदी को किंग ने चिंता का विशय बताया अमेर्की उतरी कमान और उतरी अमेर्की एरो स्पेस डिफेंस कमांड के कमांडर वायू सेना जनरल ग्रेगरी गुईलोट ने कहा कि इस समय हमारे पास जितनी भी सेन एक्षमता है वो इस रक्षत्र में इरानियों द्वारा फुल वॉल्यूम में किये जाने वाले हमले का सामना करने तक के लिए परयाप्त नहीं है इस दोरान रूस, चीन और उतर कूरिया से भी अमेर्की खत्रों पर विचार किया गया रिपोर्ट के मताबिक मिटिंग से ये निकल कर आया कि अमेर्की अधिकारियों ने खुद इस बात को माना कि उनके पास बहुत अधिक मिसायल डिफरेंस नहीं है चाहें वो हाइपरसोनिक हो, ड्रोन हो या फिर अन्य सैन्य हत्यार